Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacotherapeutics का चैप्टर नंबर टू डी, जिसमें हम पढ़ रहे थे central nervous system. आज इसका लास्ट लेक्चर है migraine और लेक्चर नंबर फाइव, ठीक है ना। migraine सब लोगों ने, तुम लोगों ने सुन रखा होगा, जिसको गांव देहात में बोल देते हैं अध्याय का दर्द, है ना, आधे सर में दर्द होता है, ये तो सबको पता ही है, ठीक है ना। तो migraine के बारे में सब लोगों ने लगभग सुन रखा है, तो उम्मीद है इसको पढ़ने में तुम लोगों को मजा भी आना चाहिए, है ना, इंटरेस्टिंग हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये चीज तुम लोग इसको जानते हो। जानने का मतलब है कि सुन रखा है, तो जो चीज सुन रखी होती है ना कि अच्छा ये बीमारी है, तो उसको पढ़ने में मजा आता है। चलो देखते हैं क्या बोल रहा है ये। तो कह रहा है migraine is a familial disorder characterized by recurrent attack of headache, ठीक है ना। एक फैमिलियल फैमिली प्रॉब्लम रहती है, ठीक है ना। और एक रिकरेंट अटैक, ये वर्ड ज्यादा ध्यान रखेंगे, क्या है रिकरेंट अटैक, बार बार एक आधे सर में ना दर्द होता है, इस आधे सर में यहां से लेकर यहां दर्द स्टार्ट होगा। Widely variable in intensity, intensity अलग अलग हो सकती है, किसी को बहुत तेज होता है, किसी को धीमा होता है, किसी को हल्का होता है, लेकिन लगातार होता है। इसकी इंटेंसिटी, फ्रीक्वेंसी किसी को कम होता है, किसी को ज्यादा होगा, ड्यूरेशन कितनी देर के लिए हो रहा है, ये सब वेरी कर सकता है। अटैक्स आर कॉमनली यूनिलेटरल, एक तरफ रहते हैं, and are usually associated with the anorexia, nausea and vomiting, है ना। ज्यादातर क्या होगा, जी मिचलाएगा, उल्टी ऐसा लगता है, दर्द इतना तेज होता है कि उल्टी तक हो जाती है। अब समझो, यहां से तुम लोगों को migraine समझ में आएगा। टाइप्स ऑफ हेडेक, एक होता है साइनस का, साइनस का पेन होता है ये, जब जुकाम बहुत तेज हो जाता है तो यहां से लेके ना ये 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 वाले पार्ट, ठीक है ना, ये वाले पार्ट क्या करते हैं, दर्द करते हैं, ठीक है, यहां से लेके ये और यहां से लेके ये, ये साइनस का दर्द। क्लस्टर, अगर पूरी आंख के एक तरफ ये दर्द हो रहा है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, क्लस्टर कहते हैं। जब टेंशन होगी तो पूरा ये माथा, पूरा माथा कई बार ऐसे करके ऐसे करके पूरा माथे में दर्द होता है। लेकिन जब migraine होगा तो ये सर के एक तरफ रहता है इस टाइप से, ठीक है ना। तो अब दर्द तुम लोग पहचान सकते हो, है ना। अब फार्मासिस्ट बनने जा रहे हो, कोई कहेगा यार मेरे ये पूरा दर्द हो रहा है, तो समझ जाओ साइनस है, बता दो उसे क्या हो गया, यहाँ पे दर्द हो रहा है, बिना वजह दर्द हो रहा है, मतलब कोई इंसान सोच बहुत ज्यादा रहा है। आप समझ लो, तुम लोगों को, बहुत सारे लोगों को ये दिक्कत होगी, सर में इस तरह से दर्द होता होगा, ठीक है, वो टेंशन की वजह से है। कुछ लोगों को सर में एक तरफ से दर्द हो रहा है, अगर कोई बच्चे हैं ऐसा तो समझते होंगे तो migraine का दर्द होता है, सर के एक तरफ होता है, ठीक है ना। तो ये पहचानने का तरीका है। अब आगे आते हैं एटियोलॉजी। तो एटियोलॉजी की बात करें तो एटियोलॉजी में क्या है, cause of migraine is not yet known. अभी तक एग्जैक्ट कारण क्या है इसका समझ में नहीं आता है, किसी को भी हो जाता है ये, ठीक है। But it is related to increase level of plasma serotonin. But माना जाता है जब प्लाज्मा का सीरोटोनिन लेवल बढ़ जाता है तो migraine होता है, ठीक है। अब इसकी पैथोजेनेसिस समझें कि किस तरह से पेन ये क्रिएट हो रहा है हमारे पास। तो देखो यहां पर इसको तुम्हें क्या करना है, मेन मेन हेडिंग ये वाली रेड वाली, इन हेडिंग को पकड़ के चलना है। नीचे वाले पार्ट को चाहो तो हटा सकते हो, और जो लोग याद करना चाहो याद कर सकते हैं, अदरवाइज केवल main main heading. Modulating factor, ठीक है, मॉडुलेटिंग फैक्टर मतलब कहां कहां से शुरुआत कर सकते हैं, कौन कौन लोग रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं, तो कौन कौन है इसमें, ड्रग है, एनवायरनमेंट हो सकता है, जेंडर या हार्मोन्स हो सकते हैं, ठीक है, आयनिक या मेटाबोलाइट्स जो हमारे मेटाबॉलिक रिएक्शंस होते हैं, वो सब मॉडुलेटिंग फैक्टर है, इसको कम ज्यादा करते हैं। जब मॉडुलेटिंग फैक्टर इसको शुरुआत कर रहे हैं तो क्या डिस्टर्ब करते हैं, डिस्टर्बेंस ऑफ कोर्टिकल, जो हमारा कोर्टिकल रीजन है, या ब्रेन स्टेम एक्साइटेबिलिटी, या तो कोर्टिकल पार्ट डिस्टर्ब हो जाएगा, जो ब्रेन स्टेम है, जो ब्रेन में स्टेम पाया जाता है पीछे की तरफ, वो एक्साइट कर जाएगा। अब अगर वो एक्साइट कर गया है तो देखो दो चीजें होती हैं, उसको हम छोड़ देते हैं अभी, ठीक है, नीचे आते हैं। ब्रेन स्टेम जैसे एक्साइट होगा वो एक्टिवेट हो जाएगा, एक्टिवेट होते ही एक्टिवेशन ऑफ पेन रिसेप्टर, जो पेन के रिसेप्टर होते हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे और हमको क्या स्टार्ट हो जाएगा, पेन हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये वाली साइकिल चाहो तो इस तरह से याद रख सकते हो, ठीक है ना। अच्छा, activation of pain receptor further इसको एक्टिवेट करता है, फिर ये और इसको एक्टिवेट करता है, इसलिए दर्द जो है ये बढ़ता चला जाता है। बात समझ में आ रही है? अच्छा, ये तो हो गया इसका मेन, उसके अलावा समझो इसमें कुछ और चीजें भी होती हैं। Cortical waves, cortical spreading depression, ये जो कोर्टिकल में ना कुछ वेव्स ही स्टार्ट होती हैं, ये जो है हमको इसकी वजह से, अच्छा इसका इतना मतलब नहीं है, ब्लड ब्रेन बैरियर की परमेबिलिटी इंक्रीज कर जाती है। और ऑरा, जब कई बार दर्द होता है ना तो ऑरा, विजुअल, सेंसरी और कॉग्निटिव। ऑरा का मतलब होता है हमें कुछ विजुअलाइजेशन, विजुअलाइजेशन होता है, ऐसी लकीरें हैं ना, ऐसी लकीरें दिखाई पड़ेंगी, कुछ चमकती हुई चीजें दिखाई पड़ती हैं, तो ये ऑरा बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं इसको? ऑरा। ये, ये वाला हिस्सा याद नहीं भी करोगे तो चल जाएगा। मेन हमको क्या रखना है याद, <coughs> मेन जो हमको याद रखना है वो जो चेन है हमारे पास, वो तुम यार चेन याद रखो। यहां से गए, फिर यहां आए, ठीक है, और फिर यहां चले गए, और फिर यहां एरो दिखा दोगे कि यहाँ पे ये होता है, फिर इसको बढ़ाता है, ये होता है, इसको बढ़ाता है, और फिर यहाँ हमको क्या हो रहा है, पेन हो रहा है। तो इसको एक साइड में एक चेन में लिख कर खत्म कर सकते हो, और जो पूरा लिखना चाहते हैं पूरा याद कर सकते हैं, वो लोग पूरा याद रख सकते हैं। अब देखो ब्रेन स्टेम जब एक्टिवेट हो जाता है तो सेंसरी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है, नॉइज या जी मिचलाना, वर्टिगो है ना, <coughs> घबराहट वगैरह, ये सब चीजें स्टार्ट हो जाती हैं। तो ये migraine का पेन बड़ा गंदा होता है, इसमें ये समझ लो आदमी कुछ नहीं कर सकता, बहुत बुरी हालत हो जाती है, ठीक है ना। तो कैसे होता है ये, कहां से स्टार्ट होते हैं, ये फैक्टर है ड्रग्स, एनवायरनमेंट, जेंडर वगैरह, इसको डिस्टर्ब करेंगे, ये डिस्टर्ब होगा तो ब्रेन स्टेम एक्टिवेट हो जाएगा, तो सीधा ब्रेन स्टेम एक्साइट होगा, एक्टिवेट होगा, पेन रिसेप्टर एक्टिवेट हो जाएंगे, पेन होना हमको स्टार्ट हो जाता है। क्लियर है बातें? अब क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन में क्या है, throbbing, drilling, pounding, headache. Throbbing होता है एक तरह से, <coughs> एक तरह से कोई चीज मतलब कहते हैं किसी को पीटना, फड़कना, ठीक है। ड्रिलिंग होता है कोई जैसे छेद कर रहा है, पाउंडिंग अगेन कोई है ना सर को धमका रहा है, पीट रहा है, ये सर के दर्द होते हैं इस टाइप से। नॉइजिया हो जाएगा, है ना, नॉइजिया जी मिचलाता करके। Sensitivity to light and sound, Tej sound होगा आसपास में, चमकती हुई लाइट को देखोगे तो दिक्कत होना स्टार्ट हो जाती है। Pain that usually only affect one side of the head, pain ऐसा होगा कि सर का एक साइड, या तो ये वाला पार्ट या ये वाला पार्ट, एक साइड सर का जो होगा अफेक्ट करेगा। डायरिया हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, इनएबिलिटी टू फोकस और कंसंट्रेट, जब दर्द इतना तेज होता है तो आप फोकस नहीं कर पाते हो। क्लियर है बातें? अब नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट की बात कर लें अगर हम लोग, तो यहां पर क्या है, एडिक्वेट हाइड्रेशन, पर्याप्त मात्रा में पानी पिए जिन लोगों को दिक्कत है। स्लीप, नींद प्रॉपर लें, मैनेजिंग स्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन, ये होता है, ठीक है ना। जब आप स्ट्रेस या टेंशन में होते हैं तो भी आपको migraine स्टार्ट हो जाता है, तो उससे दूर रहें। अवॉइडेंस ऑफ नोन ट्रिगर, अगर आपको पता है कि इस चीज से मेरे को migraine स्टार्ट होता है तो उससे दूर रहें। एरोबिक एक्सरसाइज, एरोबिक एक्सरसाइज करें, ठीक है। बायोफीडबैक जो सिस्टम है अपना, बायोफीडबैक कि हाँ अब स्टार्ट होने वाला है, तो उस प्रोसेस को समझें कि इस प्रोसेस के बाद हमारा ये वाला पार्ट स्टार्ट हो जाता है। Other forms of relaxation training, और कुछ अदर तरह की ट्रेनिंग्स है जो उससे हमारा माइंड रिलैक्स होता है। कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, अपने जो तर्क शक्ति है, कॉग्निटिव बिहेवियर है ना, जो हमारा दिमाग सोचता है, काम करता है, उसको हम लोग क्या करें, थेरेपी होती है पूरी, क्योंकि हम लोग जब दिमाग में बहुत ज्यादा जोर डालते हैं तब भी कई बार ब्रेन पेन स्टार्ट होता है, तो उसकी पूरी थेरेपी होती है। एक्यूपंचर है, ट्रांसक्यूटेनियस इलेक्ट्रिकल नर्व स्टिमुलेशन, ये ट्रांसक्यूटेनियस है ना, स्किन के अंदर नर्व को स्टिमुलेट करते हैं, एक अलग तरीका होता है ये, ठीक है। तो मेन यहाँ पे स्टार्टिंग के चार पांच याद कर लोगे तो काम हो जाएगा। देन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट में कई सारे ट्रीटमेंट है, ठीक है। जैसे कि सबसे बड़ा कॉमन ये है अपने पास, क्योंकि ये मेरे को इसलिए पता है, ये इसको तो मैं अभी यूज करता हूँ, मेरे को थोड़ा सा migraine का शिकायत रहता है कई बार, तो फ्लूनारिजीन, प्रोप्रानोलोल, ठीक है, ये दोनों बड़ा कंबाइन चलते हैं साथ में, बड़ा फेमस है। इसके साथ में कुछ पेन किलर और चला देते हैं डॉक्टर। तो ड्रग ऑफ फर्स्ट चॉइस यही है, प्रोप्रानोलोल और फ्लूनारिजीन, याद रखेंगे इसको, ठीक है। Then drug of second choice amitriptyline, methys methysergide, pizo pizotifen, कोई भी दो दो चार चार याद रख लेंगे। अल्टरनेटिव थेरेपी है ना, ये तो खैर एक्यूपंचर है अपना, लेमोट्रिजीन है, गाबापेंटिन है, ठीक है। जिन पे स्टार लगा हुआ है अनअवेलेबल इन यूनाइटेड स्टेट, ठीक है ना। अब क्यों अनअवेलेबल है तो पता ही होगा, कई चीजें वहां पे बैन होती हैं, खैर कोई बात नहीं है। तो वहां पर ये दवाइयां नहीं है, जैसे फ्लूनारिजीन वहां पे अवेलेबल नहीं रहती है। तो फिलहाल ये ड्रग्स है हमारे पास, drugs of first choice, second choice, इस तरह से याद रखेंगे। ये इसका क्या रहेगा, फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट हो जाएगा। क्लियर है बातें? और ये बहुत ही छोटा सा लेक्चर था, है ना, मजा आ रहा होगा सर, अब तो बड़े छोटे छोटे लेक्चर हो गए। स्टार्टिंग में बच्चे कह रहे थे जब फार्माकोलॉजी अच्छा थेरेपेटिक्स है, तो स्टार्टिंग में बड़े स्टार्टिंग वाले चैप्टर जो थे बड़े लेंदी लेंदी होते थे, इंट्रोडक्शन कर रहे हैं वो लेंदी कर थे बेटा उसमें, क्योंकि इंट्रोडक्शन में कोई शुरुआत नहीं है, कोई अंत नहीं है कि कहाँ से स्टार्ट करें कहाँ खत्म करें, ठीक है ना। कोई बात नहीं, यहाँ पे हम लोग सिलेक्टिव हो गए हैं, केवल जो कोर्स में टॉपिक है हम उतना ही पढ़ रहे हैं, ठीक है। बात बाकी ये अपना mind nurture ऐप की सारी बातें हैं, ठीक है। काफी लोग जानते हैं, जो लोग नहीं जानते वो लोग समझें इसको, और पढ़ाई करते रहो, रिवाइज करते रहो, अच्छे नंबरों से पास हो जाओगे। All the best.